Hello everyone, welcome to defence studies. तो एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक आज के साथ लेके आए हैं आज, वो है impact of pandemic on student learning outcomes. ये आपका CAPF एग्जाम के अंदर ये जो टॉपिक है ये आपका जो REPORT WRITING पूछा जा सकता है, ठीक है। रिपोर्ट के लिए अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं so this is the topic, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि गवर्नमेंट की अभी एक रिसेंट रिपोर्ट भी आई है नेशनल, जिसमें असेसमेंट सर्वे के अंडर, राइट। तो एन ए एस करके आया था, नेशनल असेसमेंट सर्वे। तो इसके अंडर काफ़ी इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स है, इसमें आपको देखनी पड़ेगी। और पहले, इससे पहले के जो एक एसर रिपोर्ट आई थी, ए एस ई आर, जो प्रथम फाउंडेशन निकालता है, वो भी एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आई थी for the loss of learning outcomes of the students during the pandemic. बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है और CAPF में हमेशा एजुकेशन से रिलेटेड कुछ ना कुछ आता है या कुछ मेजर इंप्लीमेंट करते हैं आप। पिछली बार पूछा था कि this can books can be replace by the digital education, इस तरह से ये आया था। उससे पहले न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर एक बार आया था और उससे पहले भी आया था कि अननेसेसरी बर्डन नहीं करना चाहिए स्टूडेंट्स को। ये भी एक क्वेश्चन आया था बुक्स वाला, ठीक है, होमवर्क शुड बी बैंड करके इस तरह से क्वेश्चन आया था। So this is a important topic. मुझे ये लगता है कि आपको ये प्रिपेयर करना चाहिए। और प्रिपेयर किस तरह से करेंगे अगर इस पर रिपोर्ट आ गई तो। सो, मैंने सब कुछ ये लिखा, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें बहुत सारी लिखी हैं। आप इसमें रीजनल एग्जाम्पल भी डाल सकते हैं, आप इसमें नेशनल एग्जाम्पल भी डाल सकते हैं, बहुत सारी चीज़ आप इसमें डाल सकते हैं, ठीक है। तो मैंने जो मुझे जो लगा इंपॉर्टेंट है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और वन थिंग इज़ कि मैं सिर्फ वो चीज़ें आपके साथ शेयर कर रहा हूँ लास्ट के दो महीनों में जो आप एग्ज़ाम में लिख सकें, ठीक है। मैं आपको बैकग्राउंड नॉलेज नहीं दूंगा किसी भी चीज़ की, बट जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड चीज़ें होंगी ना सिर्फ वो आपके साथ शेयर की जाएगी, ठीक है। आपको कोई पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहाँ पे भी आप नहीं कर पाएंगे। मैं अच्छी अच्छी स्लाइड्स पीपीटी बना के आपको दूँ, कोई मतलब नहीं है उसका। तो मैं सिर्फ आपके साथ वो चीज़ें शेयर करूँगा जो आप एग्ज़ाम में लिख सकेंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये पर्टिकुलर टॉपिक आ जाए impact of pandemic on student learning outcomes, वहाँ पे आप एक रिपोर्ट डालेंगे शुरू में इंट्रोडक्शन में कि एन ए एस की रिपोर्ट थी और ए एस ई आर की रिपोर्ट डाल सकते हैं आप, जो प्रथम फाउंडेशन कंडक्ट कराता है। उसने बताया कि it shows a sharp dip in the performance of student in almost all subject during the pandemic years. अभी जो दिल्ली गवर्नमेंट का मॉडल हम देखते हैं, जो दिल्ली गवर्नमेंट का मॉडल में देखते हैं कि वहाँ पे एजुकेशन बहुत अच्छी है, लेकिन पंद्रह में से ग्यारह जो पैरामीटर्स थे उसके अंडर दिल्ली का जो स्कूल एजुकेशन सिस्टम है वो पंद्रह में से ग्यारह बिलो एवरेज, नेशनल एवरेज जो है उससे कम आया है। तो ये भी आप देख सकते हैं इतना डीपली अफेक्ट किया है इस पर्टिकुलर pandemic ने जो हमारे लर्निंग लॉसेस को, ठीक है। तो ये लिख सकते हैं आप। उसके बाद मोस्ट अफेक्टेड पैरामीटर्स कहाँ कहाँ पे ज़्यादा इंपैक्ट पड़ा होगा, पेडालॉजिकल चेंजेस, चैलेंजेस, ठीक है, बच्चों को पढ़ा कैसे पाएँ, छोटे बच्चे हैं उनको, ये सबसे बड़ा इशू रहा होगा। उसके बाद डिजिटल डिवाइड, ये तो है ही digital divide because of switch to online classes, जो हैव्स एंड हैव्स नोट वाली सिचुएशन आ गई हमारे पे, जो अंडर प्रिविलेज लर्नर्स हो गए जिनके पास डिजिटल जो एसेट्स नहीं है, इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, लैपटॉप्स नहीं है, टैबलेट नहीं है, ये बात बहुत सारी चीज़ें। उसके साथ ही ड्रॉप आउट रेट बहुत बढ़ गया है ड्यू टू दिस pandemic. जो अभी जो बिफोर द pandemic जो बच्चे स्कूल्स में जा रहे थे वो वापस मुड़ के नहीं आए, काफ़ी जो परसेंटेज ऑफ पीपल, ठीक है। उसके बाद regression in foundation skills and ability, एक ये जो सबसे बच्चे की जो फाउंडेशनल स्किल्स होती हैं और एबिलिटी हुई है, ये सबसे ज़्यादा अफेक्टेड हुई है इस pandemic से और लर्निंग लॉस में। उसके बाद मिड डे मील डिसकंटिन्यू रहा दो साल तक, उससे बच्चों के न्यूट्रिशन जो था उनका न्यूट्रिशन स्टेटस था वो भी गिर गया। So nutrition of children due to discontinuation of mid day meal. उसके बाद क्या क्या अब सॉल्यूशन तो थोड़ा सा देना पड़ेगा ना अपने रिपोर्ट में कि गवर्नमेंट ने भी कुछ स्टेप लिए होंगे, गवर्नमेंट ने लिया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर, वो भी एक पॉजिटिव अप्रोच है। उसके साथ ही हमें चेंज लाना पड़ेगा पेडागोजिकल प्रैक्टिसेस में and shift from syllabus centric approach to learner centric approach. ये इस तरह से कीवर्ड डालिए, आपको नंबर मिलेंगे। उसके बाद you have to reduce down the reliance on e learning, ठीक है। ई लर्निंग जो प्लेटफॉर्म्स है उनको आप इतना महत्व, इतनी इंपॉर्टेंस मत दीजिए, क्योंकि बहुत सारे जो पहली बात यह है कि डिजिटल डिवाइड है उसमें सोसाइटी के अंदर, काफ़ी बच्चे इसको क्या है अफोर्ड नहीं कर पाते ई लर्निंग को, उनके पास एसेट्स नहीं है, इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है। तो अब हमें फेस टू फेस असेसमेंट की तरफ और बढ़ना होगा ज़्यादा, ठीक है। फिजिकली प्रेजेंट रह के उनको कैसे हम क्या कर सकते हैं, कोप अप कर सकते हैं जो ऑलरेडी लर्निंग लॉस हो चुका है। उसके साथ ए एस सी आर की रिपोर्ट, असर रिपोर्ट जो सर्वे किया गया था, उन्होंने सजेशन दिए थे कुछ suggestion on countries education system, उस सजेशन को करके इम्प्लीमेंट। पंजाब मॉडल बहुत इंपॉर्टेंट मॉडल उभर के आया, पंजाब मॉडल एजुकेशन के उसमें। तो पंजाब मॉडल ने किस तरह से अपने एजुकेशनल जो उनके पैरामीटर्स हैं उनको अपलिफ्ट किया, ये आप इसमें कोट करेंगे और खुद पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था। ये REPORT WRITING में आप ये सब चीज़ें मेंशन करके आए अगर इस तरह की कोई रिपोर्ट आती है, impact of pandemic on student learning outcome. So thank you.